हाय दोस्तों, this is GM mentor Sushmita Tripathi और मैं स्वागत करती हूँ आप सभी का banking wallah ऑफिशियल YouTube Channel पर। आज के सेशन में हम क्या करने वाले हैं, आज हम देखने वाले हैं आरबीआई और उसकी जो भी SUBSIDIARIES हैं, तो आज हम ये करने वाले हैं। Now see, basically जब भी हम लोग बात करते हैं आरबीआई इनकी SUBSIDIARIES की, ठीक है, तो क्यों पढ़ना ज़रूरी है, क्या है और ये कोर्स क्या है, तो मैंने एक CRASH COURSE सोच रखा है, ठीक है, एक CRASH COURSE रहेगा जहाँ पाँच से छः चैप्टर्स हम लोग करेंगे जो भी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं उनके बारे में करेंगे, ठीक है। तो ये हम लोग करने वाले हैं जिससे आप लोगों को एक गाइडेंस मिलेगी ताकि आप लोगों को SBI PO और क्लर्क में अनाड़ी फील ना हो। इनफैक्ट जब कोई खबर पढ़ो तो आपको अनाड़ी सा ना लगे, तो वो सारे कुछ कवर करेंगे हम इस सेशन में। मैंने एक छोटा सा सेशन किया, उसमें मैंने आपको बताया कि मैं कौन कौन से चैप्टर्स अभी कराने वाली हूँ। तो आज हम लोग जो देखेंगे, आज है आरबीआई और SUBSIDIARIES। जब मैं आपसे बात करती हूँ आरबीआई की, क्या है आरबीआई, क्या इसका रोल है, क्यों बनाना ज़रूरी था, अगर हम ये बात करते हैं तो देखो, जैसे इन जनरल अगर मैं आपसे कहती हूँ कोई भी घर है, ठीक है, कोई सा भी अगर हाउस है, इस घर में जितने भी डिसीजंस हैं, जैसे हम कहते हैं ना कि दोस्त का फ़ोन आ रहा है, बोल रहा है कि यार चलोगे पार्टी में, तो मैं कहूँगी अभी की बात नहीं, पहले की बात बता रही हूँ, अब मेरा बेटा ऐसा कहेगा तो मैं कहती थी अच्छा एक मिनट रुकना ज़रा माँ से पूछ के बताती हूँ। फिर माँ के पास पूछूँगी, माँ जा सकती हूँ, माँ और पापा कुछ डिसीजन लेंगे, then they will convey me. तो मैंने माँ से पूछा, पापा ने पापा से बात, सॉरी माँ ने पापा से बात करी और वो पूरा घूम कर आया, यानी एक जो है वो सबको ऊपर गाइड कर रहा है, वो मेरे फादर, मेरे पापा एंड समटाइम्स मेरी माँ। तो इन दोनों लोगों में से हर एक घर में कोई ना कोई क्या होता है, मुखिया होता है। मुखिया से ये मतलब नहीं कि आपको दबा के रख रहा है, मुखिया से ये मतलब है इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेता है, ठीक है। तो ये हो गया। अब आप एक बात सोचो, इन लोगों का रहना कितना ज़रूरी था। अगर ये ना होते तो बहुत बार मैंने बहुत गलतियां की होती, मैं रियलाइज़ ना करती और मैं बहुत कुछ ना कर पाती। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मैं जो हूँ जो भी है सब कुछ है, हाँ बिल्कुल दे आई ओ दैट, ठीक है, वो तो है। मेरे कहने का सेंस ये है कि अगर ये लोग ना हो तो फिर बहुत जगह मैंने गलतियाँ की होती जो मैंने नहीं की शायद इनकी प्रेजेंस में। तो वो इसलिए हुआ क्योंकि इन्होंने मुझे गाइडेंस दी, ठीक है। At certain point of time they guided me, अपनी कैपेसिटी में इन्होंने बेस्ट किया। But then came my career. Career के टाइम पे मुझे ऐसा लगा कि शायद मुझे यहाँ पे मेरे घर में कोई कॉमर्स वाला होता तो कुछ और गाइड करता क्या, क्योंकि मेरे घर में सब साइंस भरे पड़े थे, तो मुझे लगता था शायद कोई कॉमर्स वाला होता तो कुछ गाइड करता। मेरे भाई को ऐसा लगता था शायद कोई मुझे गाइड करता तो मैं कुछ और करता। तो ऐसा लगा, ठीक है। हर बार एक चीज़ फील हुई कि जिस फील्ड में आप जा रहे हो कहीं ना कहीं कुछ गाइडेंस की नीड होती है। तो जब हम लोग ये अपने आपस में अपने ऊपर सोच सकते हैं।
आप सोचो किसी भी देश में कितने बड़ी बात है कि एक देश का पूरा बैंकिंग सिस्टम है, उसको कोई गाइड नहीं करेगा तो वो बैंक कैसे चलेगा। हमें पता है कि जो बैंक है, बैंक हमें एटीएम दे रहा है, कल को अगर किसी बैंक से कुछ गलती होती है, मेरे पैसे लेके बैठ गया तो मेरे पास में, मतलब मैं जाके उसकी कंप्लेन कर सकती हूँ। बैंक के पास फिर जवाबदेही है, बैंक आपको जवाब देगा क्यों मैंने ऐसा किया। ये सारी पॉसिबिलिटीज, ये सारी कंडीशंस हैं, है ना। लेकिन अगर ऐसा ना होता तो क्या मैं जाती बैंक के पास पैसे जमा करने? नहीं जाती। अगर हम लोग बैंक्स के पास नहीं जाएंगे पैसे जमा करने तो बैंक्स के पास पैसे नहीं होंगे। बैंक्स के पास पैसे नहीं होंगे तो देश में बड़ी दुविधा आ जाएगी, क्योंकि बैंक एक फाइनेंशियल इंटरमीडिएरी का काम करता है, यानी कि एक जगह से पैसा लेता है दूसरी जगह को देता है जहां उसकी ज़रूरत होती है। तो ये फाइनेंशियल फाइनेंशियल इंटरमीडिएरी वाला सिस्टम खत्म हो जाता अगर हमारा ट्रस्ट ही ना होता बैंक के ऊपर। तो ये सब ट्रस्ट बना रहे, बैंक सही तरीके से काम करते रहे, कस्टमर्स आराम से आए पैसे दें और कोई और उसे चाहे तो दूसरा कस्टमर ले जाए। ये सब एकदम एक सिस्टमेटिक तरीके से चलने के लिए ज़रूरी है उस पूरे बैंकिंग सिस्टम का एक रेगुलेटर, और उस बैंकिंग सिस्टम का रेगुलेटर होता है आरबीआई, यानी आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यानी RBI. So RBI is the one who is there to regulate, to supervise the banking system of our country. इनका ये काम होता है। अब देखो, आरबीआई की क्रिएशन करने के बहुत सारे मकसद थे। कब क्रिएशन की गई, क्यों की गई, ये सारी बातें एक एक करके अब हम पढ़ते चलते हैं। तो सबसे पहली बात है कि आरबीआई की इस्टेब्लिशमेंट कब हुई है, ध्यान दीजिएगा। आरबीआई की इस्टेब्लिशमेंट हुई है फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 को, ठीक है। तो जो आरबीआई है इसकी इस्टेब्लिशमेंट हुई फर्स्ट ऑफ अप्रैल 1935 को। और किसके कहने पे हुई थी, तो कमिटी आप लोग याद रखे रहिएगा, रॉयल कमीशन या हिल्टन यंग कमीशन, ठीक है। तो ये कमीशन थी हिल्टन यंग कमीशन, बेसिकली इनके कहने पे की गई थी। अब ये हिल्टन यंग कमीशन ने इनको, कह सकते हो आप लोग, हिल्टन यंग कमीशन ने इनको बनाने के लिए पहले ही बोल दिया था इन द ईयर 1926। बट 1926 में ऐसा लगा था कि कोई ऐसा इंपॉर्टेंस नहीं है और ज़रूरत नहीं है कि एक रेगुलेटर हो, बैंक्स तब भी थे, काम तो कर ही रहे हैं, तो बैंक्स तो अपना कर ही रहे हैं, क्या ज़रूरत है एक और नया बैंक बना के सबके ऊपर बैठाने की। तो बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया था क्योंकि छोटा मोटा काम इंपीरियल बैंक था वो देख लेता था, ठीक है, तो तब नहीं ध्यान दिया गया। But with the passing time और ग्रेट डिप्रेशन आ गया था, उसकी वजह से आरबीआई को बनाने की ज़रूरत महसूस हुई और आरबीआई की क्रिएशन की गई in the year 1935 as per RBI act 1934।
ओके, तो ये बन गया। अब देखो आरबीआई जब शुरू शुरू में बना था तो इसका जो हेड ऑफिस था ये था कोलकाता के अंदर, लेकिन 1937 में आरबीआई का हेड ऑफिस शिफ्ट होकर कहाँ गया था? मुंबई के अंदर। तो जब शुरू शुरू में आरबीआई बना ये था आप लोगों का कहाँ पर? कोलकाता में, बट इसको मुंबई शिफ्ट कर दिया गया था 1937 के अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में कभी ऐसे छोटे छोटे पॉइंट्स आपसे पूछ लिए जाते हैं, so keep it in mind. Okay, तो ये आपका बन गया था। जब आरबीआई शुरू शुरू में बना था, कोई भी संस्था को बनाना है तो उसमें कुछ ना कुछ पैसे तो हमें लगाने होते हैं ना। आरबीआई भी जब शुरू शुरू में बना था तो उसको बनाया गया था और जो कैपिटल लगाई गई थी that was 5 crore, ठीक है। तो जो इनिशियल कैपिटल थी आरबीआई के लिए, यहाँ मैं लिख देती हूँ इनिशियल कैपिटल, ये थी 5 करोड़ की। सिर्फ और सिर्फ 5 करोड़ से, सिर्फ और सिर्फ ऐसे कर रही हूँ जैसे मैंने दोनों पॉकेट में रखी हूँ, बता रही हूँ क्योंकि आज तो हम लोग 100 करोड़ 500 करोड़ बात करते हैं, लेकिन उस समय की बात है 5 करोड़ में इसको तैयार किया गया था। ये जो 5 करोड़ थे ना, देखो अगर मैं कहती हूँ कि ये सरकारी संस्था है तो सरकारी संस्था का मतलब है एक ऐसी संस्था जिसके अंदर सरकार के ज्यादा पैसे लगे हैं, है ना। अगर कोई कहता है ये मेरा घर है, वो तुम्हारा घर कैसे है? या तो तुम्हारे जो पुश्त में से कोई है उसने तुम्हारे नाम किया है, या तो तुमने पैसे लगाकर उसे खरीदे हैं, या तो हो सकता है तुम बहुत सुखी दामाद या बहू हो, कुछ भी हो सकता है भाई, ठीक है, मुझे कमेंट नहीं करना, मैं बस ऐसे बता रही हूँ। कोई भी चीज़ आपकी तब है जब आपका वहाँ पे कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो सरकार इसे कहेगी ये सरकारी संस्था है जब सरकार की कंट्रीब्यूशन होगी, और सरकार की कंट्रीब्यूशन अगर 4 लोग मिलकर पैसे लगा रहे हैं तो उसमें से उसी का ज़्यादा अधिकार होगा जो उसमें ज़्यादा पैसे लगाएगा। ऐसे ही जब इसको बनाया गया था तो कुछ लोग पैसे लगाए थे, सरकार ने पैसे लगाए थे, लेकिन सरकार ने हार्डली कुछ 20 से 22 लाख लगाए थे। अब एक बात बताओ, इनिशियल कैपिटल कितनी बताई? 5 करोड़। 5 करोड़ का 22 लाख कितना होगा? सोचो जरा, कितना होगा 5 करोड़ का 22 लाख? आधा होगा? नहीं, आधा का आधा का आधा, ठीक है, बहुत ही कम था, 50% भी नहीं था। क्योंकि सरकार की इसके अंदर कंट्रीब्यूशन इतनी कम थी, इस वजह से ये एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट थी। क्या थी? Private institute. अब हमने एक बैंक बनाया जो बाकी बैंकों पे निगरानी रखे, उन्हें गाइड करे, देश का बैंकिंग सिस्टम अच्छा करे, सरकार के मुताबिक काम करे, लेकिन वो तो सरकारी ही नहीं है तो सरकार के मुताबिक कैसे चलेगा? क्योंकि सरकार का सीधा साइन था कि भाई हमारे देश में बहुत ऐसे लोग हैं जो गांव देहात में हैं, बहुत लोग हैं जो एग्रीकल्चर में हैं, बहुत गरीब लोग भी हैं। बैंक उसी को पैसा देता था जो अमीर था। सरकार चाहती थी बैंक उससे भी पैसा दे जो गांव देहात में है, जो गरीब है, जो एग्रीकल्चर का काम कर रहा है, सभी को पैसे मिले, छोटी मोटी इंडस्ट्री है उसको भी पैसा मिले। सरकार चाहती थी ऐसा हो, पर ना तो बैंक ही सरकारी है, ना तो आरबीआई ही सरकारी है। तो सरकार ने सोचा भाई सबसे पहले तो इन्हें सरकारी करो, तभी जाके ऐसा कुछ हो सकता है। जब आपका अधिकार ही नहीं है तो आप कहोगे किससे? सरकार का पहला मूव आरबीआई को क्या किया गया, इसको राष्ट्रीयकरण किया गया, नेशनलाइजेशन किया गया, ठीक है।
ये प्राइवेट इंस्टीट्यूट बनी है 1935 में बनी है, 1934 की एक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब सरकार ने देखा प्राइवेट है तो सरकार क्या की, ट्रांसफर ऑफ शेयर्स, ठीक है। सरकार ने यहाँ पर ट्रांसफर ऑफ शेयर करना शुरू किया। धीमे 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 कुछ कुछ शेयर्स अपने नाम ट्रांसफर करती गई। ये पूरा प्रोसीजर दिसंबर 1948 में कंप्लीट हो गया। कब बनी है? 1935। दिसंबर 1948 में पूरा प्रोसीजर हो गया कंप्लीट। इसके बाद से सरकार ने क्या किया, इसके बाद सरकार ने उन्नीस सौ उनचास में इसे कंप्लीटली नेशनलाइज कर दिया। नेशनलाइज का मतलब कि अब इसके अंदर जो मैक्सिमम शेयर्स हैं वो सरकार के हैं और अब ये एक सरकारी संस्था है, ठीक है। तो अब ये नेशनलाइज हो चुकी है। वही चीज लिखा हुआ है, though originally privately owned since nationalization in 1949, the RBI is fully owned by the government of India. यानी कि अब यहाँ पे जो भी पैसे हैं वो सिर्फ और सिर्फ किसके हैं, सिर्फ और सिर्फ सरकार के हैं और किसी के भी कोई भी पैसे नहीं है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखे रहना, ठीक है। चलो तो ये हमने देख लिया। नेक्स्ट देखो, अब कोई संस्था बनी है उसको चलाना भी है, चलाओगे कैसे उसे? चलाने के लिए कुछ लोग होने चाहिए। मैंने कहा ये बहुत सुंदर घर है, ठीक है, घर है, घर में लोग नहीं है तो फिर तो घर का मजा ही नहीं है, है ना। मैंने कहा बहुत बड़ी ऑफिस बनी है pw की, बहुत शानदार, ओके, ऑफिस को कोई चलाता होगा ना, यानी कि फाउंडर अलग सर है, उनके अंडर लोग हैं, उनके अंडर लोग हैं, बहुत लोग हैं, इजंट it. कोई भी संस्था है उसको चलाने के लिए लोग चाहिए। बड़ी बड़ी संस्थाएं होती हैं उसको चलाने के लिए वहाँ पे बोर्ड मेंबर्स होते हैं जो बड़े बड़े जो, अ, डिसीजंस लेते हैं, उसके नीचे हायरार्की सेट होती है, एम्प्लॉयज होते हैं वो अपने काम करते हैं। डिसीजंस जो बड़े स्तर पे होते हैं एनुअल जनरल मीटिंग में, वो यही बोर्ड मेंबर्स लेते हैं, ये मुख्य होते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो अब देखो, जब हम बात करते हैं इनके सेंट्रल बोर्ड की, आरबीआई जो है इसे गवर्न किया जाता है इसके सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के द्वारा। जो बोर्ड है इसकी अपॉइंटमेंट कौन करता है, यानी जो ये सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बन रही है आरबीआई की, इसकी अपॉइंटमेंट किसने की? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने की, ठीक है। अपॉइंटमेंट और नॉमिनेशन चार साल के लिए होता है, चार साल के लिए इन्हें अपॉइंट किया जाता है, इन्हें नॉमिनेट किया जाता है। कौन कौन होता है इस बोर्ड के अंदर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले इस बोर्ड को जब आ, कह सकते हो आप लोग बोर्ड बनाया गया तो इसे दो पार्ट में डिवाइड किया गया। एक हो गया ऑफिशियल मेंबर्स, यानी जो ऑफिशियल मेंबर्स हैं आरबीआई के, और एक होते हैं जिन्हें हम कहते हैं नॉन ऑफिशियल मेंबर्स, यानी वो जो यहाँ पर नॉन ऑफिशियल है। तो ये दो हो जाते हैं, एक हुआ ऑफिशियल, एक हुआ नॉन ऑफिशियल, ठीक है। ऑफिशियल में कौन होता है? ऑफिशियल में एक तो आरबीआई के जो भी गवर्नर हैं, ठीक है, जो भी आरबीआई के अंदर फिलहाल में गवर्नर हैं, एक वो हो जाते हैं, और इसके अलावा जो दूसरे हैं, जो दूसरे हैं वो होते हैं चार डिप्यूटी गवर्नर, ठीक है। तो देखो एक हो गए आपके आरबीआई के गवर्नर और इनके अलावा चार डिप्यूटी गवर्नर भी होते हैं। इन दोनों को जरा ऐड कर ले, ऐड करके कितना मिला? फाइव मेंबर्स, यानी कि ऑफिशियल के अंदर टोटल फाइव मेंबर्स होते हैं। अगले हैं non official members. Non official members कितने होते हैं? तो देखो नॉन ऑफिशियल में सबसे पहले दस मेंबर्स होते हैं जिन्हें कि अपॉइंट किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अलग-अलग क्षेत्र से दस सदस्य को अपॉइंट करती है, ये नॉन ऑफिशियल में है। इसके अलावा चार होते हैं, चार सदस्य होते हैं फ्रॉम लोकल बोर्ड्स, जो आरबीआई के लोकल हैं, लोकल बोर्ड्स, यहाँ से आपके चार सदस्य हो जाते हैं और दो और सदस्य होते हैं, ये भी आपकी सरकार अपॉइंट करती है फ्रॉम फाइनेंस मिनिस्ट्री। तो ये हो जाते हैं आपके दस, चार और दो, फोर्टीन प्लस टू कितने हो गए? सिक्सटीन मेंबर्स। तो जरा ऐड कर दो, तो फाइव और सिक्सटीन को ऐड कर लो, ठीक है। फाइव और सिक्सटीन को ऐड करके कितना मिला? ट्वेंटी वन। ओवरऑल कितने हो जाते हैं आपके? ट्वेंटी वन मेंबर्स। ये वो ट्वेंटी वन मेंबर्स होते हैं जो कि आरबीआई के बोर्ड के अंदर अपॉइंटेड होते हैं और कारोबार को देखते हैं, ठीक है। चलो, तो ये आपने देखा, वही चीज यहाँ लिखी हुई है। ऑफिशियल डायरेक्टर्स कौन होते हैं? एक फुल टाइम आपके गवर्नर होते हैं और चार आपके डिप्यूटी गवर्नर्स होते हैं। नॉन ऑफिशियल डायरेक्टर्स कौन होते हैं? तो दस आपकी सरकार द्वारा अपॉइंट किए जा रहे हैं अलग अलग फील्ड से, दो गवर्नमेंट ऑफिशियल हो जाते हैं इसके अलावा, ठीक है, टू गवर्नमेंट ऑफिशियल्स। इसके अलावा चार डायरेक्टर्स और होते हैं, ये सब के सब चार लोकल बोर्ड से होते हैं। ये आपके हो गए टोटल मेंबर्स जो कि हो जाते हैं ट्वेंटी वन, ठीक है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट जो आप लोगों को याद रखना चाहिए, मे बी एग्जाम में आप लोगों से पूछा भी जा सकता है, okay, so be prepared for the same. चलो, तो ये हमने देख लिया। अगला देखते हैं अब हम, यहाँ पे गवर्नर और डिप्यूटी गवर्नर है वो आप लोग देख लेना। ये लोकल बोर्ड के बारे में लिखा हुआ है। तो जो आरबीआई की लोकल बोर्ड होती है इसको कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है साउथ ईस्ट नॉर्थ वेस्ट में, और ये लोकल बोर्ड में पांच सदस्य होते हैं, ठीक है। तो आप सोचो ना कि एक आरबीआई है, और इसको पूरे इतने बड़े देश को देखना है। अपने ऑफिसेज अलग अलग जगह ये सेटअप किए। तो पहले तो चारों अलग अलग रीजन्स भी इन्होंने कर दिया, जिन्होंने, जिसे इन्होंने लोकल बोर्ड्स कहा। तो ये western, eastern, northern, southern areas में होते हैं। यहाँ पे पांच पांच सदस्य होते हैं, इनकी अपॉइंटमेंट होती है सेंट्रल गवर्नमेंट की द्वारा। जो भी मेंबर्स होते हैं shall hold office for a term of four years. इनकी भी जो अपॉइंटमेंट होती है ये चार साल की होती है। इनका फंक्शन क्या होता है कि जो सेंट्रल बोर्ड है उन्हें लोकल मैटर्स पे एडवाइस करती है, ताकि टेरिटोरियल और इकोनॉमिक इंटरेस्ट जो लोकल कोऑपरेटिव का है उसे ध्यान टाइम टू टाइम देखते रहें, ठीक है। तो ये इनका बेसिक फंक्शन होता है। ओके, लीगल फ्रेमवर्क अभी नहीं करेंगे, नॉट एज सच इंपॉर्टेंट। अब जरा हम एक बहुत इंपॉर्टेंट और चीज़ देखते हैं कि आरबीआई देख लिया हमने, आरबीआई को कब नेशनलाइज किया गया, क्यों बनाया गया, सारी बातें हमने कर ली। अब जरा हम देखते हैं कि आरबीआई के क्या क्या फंक्शंस होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक एक करके अब हम जरा इसके फंक्शंस देखते हैं। सबसे पहला फंक्शन है कि आरबीआई के पास मॉनेटरी अथॉरिटी है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं ना, जैसे बात होती रहती है, आरबीआई की बैठक हुई, रेपो रेट बढ़ गया, या बैंक्स का रेट बढ़ा है क्योंकि रेपो रेट बढ़ा है, ये वाला रेट कम हुआ है क्योंकि वो रेट, ऐसी बहुत सारी बातें हम लोग अक्सर देखते सुनते रहते हैं ना। तो ये जो रेट बढ़ाना है, कम करना है, पूरी मॉनेटरी पॉलिसी होती है। मॉनेटरी पॉलिसी का मकसद ही होता है मार्केट में पैसा एक सही ढंग से चलता रहे, यानी कह सकते हो आप लोग कि मार्केट में जो पैसा है वो इस तरीके से रहे कि ना तो महंगाई बहुत बढ़े और ना ही बहुत कम हो, इसको एक लेवल में रखना है, यही मॉनेटरी पॉलिसी का काम होता है और ये आरबीआई को सौंपा गया है, उसी के अंदर ये मॉनेटरी अथॉरिटी होती है। Next, regulated and supervisor of the financial system, ठीक है। तो जो पूरा फाइनेंशियल सिस्टम होता है ये उसको रेगुलेट करती है, उसको सुपरवाइज करती है। फाइनेंशियल सिस्टम में सिर्फ बैंक नहीं, पेमेंट भी आप लोग कह लो, जो पेमेंट सिस्टम हो गया या जो एनबीएफसीज हो गए, जितनी भी हैं ये जो भी फाइनेंस में रिलेटेड हैं, सभी को आरबीआई ही रेगुलेट करता है, सुपरवाइज करता है। तो बैंक्स का जैसे रेगुलेशन हो गया आरबीआई एक्ट के अंदर, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के अंदर, एनबीएफसीज का कंपनीज एक्ट के थ्रू करता है, पेमेंट का जो है पेमेंट सेटलमेंट सिस्टम एक्ट के थ्रू। तो ये उन्हें क्या करता है, बेसिकली रेगुलेट और सुपरवाइज करता है। बेसिक जो मकसद यही होता है कि पब्लिक का कॉन्फिडेंस पूरे सिस्टम पे बरकरार रहे, ये ना डमाडोल हो, ये हुआ डमाडोल तो सब डमाडोल, ठीक है। नेक्स्ट, आरबीआई क्या होता है, ये फॉरेन एक्सचेंज को मैनेज करता है। तो अभी एक खबर आपने पढ़ी कि आरबीआई ने इंडियन बैंक्स को अनुमति दे दी कि ये लोग रुपी में ट्रेड सेटल कर सकते हैं।
क्या कर सकते हैं ये लोग? रुपी में ट्रेड सेटल कर सकते हैं। अब जरा आप एक बात सोचो कि आरबीआई ने अनुमति दी है कि रुपी में ट्रेड सेटल हो सकता है। क्यों आरबीआई ने दिया है? क्योंकि जो ट्रेड से जुड़ी चीजें हैं, जो फॉरेक्स आ रहा है, फॉरेन एक्सचेंज आ रहे हैं, इन सबको देखने का काम आरबीआई है। तो ये काम इस वजह से आरबीआई ही करेगा, कोई और नहीं करेगा। ठीक है, तो एक तो ये बात हो गई। दो, अ, तीन इंपॉर्टेंट फंक्शन हमने देखे। एक तो मॉनेटरी अथॉरिटी इसी के हाथ में है, दूसरा हमने देखा कि रेगुलेशन और सुपरविजन इन्हीं के हाथ में है, तीसरा हमने देखा कि फॉरेन एक्सचेंज का मैनेजर भी यही होता है। Okay, next, issuer of currency. तो जो भी हमारे देश में करेंसी होती है यही उसको इश्यू करता है। आरबीआई के अंदर सेक्शन 22 होता है, सेक्शन 22 ऑफ आरबीआई एक्ट 1934। तो ये आरबीआई का सेक्शन 22 होता है जिसके थ्रू सिर्फ और सिर्फ आरबीआई ही करेंसी इशू कर सकता है। जैसे जनरल तो हम लोग देखते हैं 5-10 रुपए जो भी हम यूज कर रहे हैं, इसके अलावा अभी जो ई रुपी आ रहा है, जो अभी बहुत न्यूज में है कि मर्चेंट्स के लेवल, रिटेल लेवल पे भी उसको पायलट पे लॉन्च कर दिया गया 1 दिसंबर से, तो ये भी कौन लॉन्च कर रहा है? इसको भी आरबीआई ही कर रहा है। जो भी पैसे वैसे छपते हैं ना, आरबीआई छापता है, बैंक्स नहीं छापते हैं। तो सिस्टम क्या होता है, आरबीआई पैसा छापेगा और आरबीआई एक करेंसी चेस्ट को दे देगा जो जनरली बैंक्स का होता है, ये उसे मार्केट तक पहुंचाते हैं। तो ये जो होते हैं इनका कोई रोल नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ इनका यहाँ तक पहुंचाने का रोल होता है, क्योंकि आरबीआई डायरेक्ट मार्केट नहीं आ सकता है। तो मार्केट तक आने के लिए पैसे को पहुंचाने का जो जरिया है वो करेंसी चेस्ट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, वह लिखा हुआ है इश्यूअर ऑफ करेंसी, चाहे कोई भी करेंसी हो आरबीआई ही करेगा उसको, उसका मतलब जो भी काम धाम है वो आरबीआई देखेगा। ये चौथा इंपॉर्टेंट हो गया फंक्शन। अगला है डेवलपमेंटल रोल। तो जो भी डेवलपमेंट हो रही है हमारे वहां पर, नेशनल ऑब्जेक्टिव को लेकर के, सेटलमेंट सिस्टम को लेकर के, सारी चीजें आरबीआई के अंडर होती हैं। फिर क्या होता है, जो efficient mode of payment system है उसको सही से रखा जाए। अब जैसे मैं इतनी कॉन्फिडेंट होकर कहीं भी जाती हूँ आराम से पेमेंट कर दी, यहाँ पे, अ, किसी को कुछ पेमेंट कर दिया, किसी को कुछ पेमेंट कर दिया, बहुत ईजिली मैंने किसी को भी पेमेंट कर दिया। ठीक है, तो एक बात खुद सोचो, मैं इतनी निश्चिंत होकर कैसे किसी को डिजिटल पेमेंट कर सकती हूँ, मैं कैसे इतनी श्योर हूँ हर बात पर? मैं इसलिए इतनी श्योर हूँ क्योंकि मुझे भरोसा है कि ऐसा नहीं है कि ये कि कहीं इधर उधर चला गया, कहीं इधर उधर चला भी गया तो एक अथॉरिटी है जो इसकी जवाबदेही है जिसके पास पूरा जो भी mode of payment settlement system है अपने देश में बहुत ही सेफ है, क्योंकि इसकी रक्षा आरबीआई कर रहा है। तो वही चीज लिखा हुआ है कि RBI is there to look at the same. ठीक है, नेक्स्ट देखो, आरबीआई, ये तो हो गया। आरबीआई का बहुत बड़ा काम होता है कि ये बैंकर जो है गवर्नमेंट के लिए परफॉर्म करता है। तो सरकार का जो भी पैसों की लेन देन होती है या सरकार का जो अकाउंट होता है, ये सब कुछ भी आरबीआई के पास में ही होता है। ठीक है, तो ये बैंक टू द गवर्नमेंट होता है। एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, मैं यहाँ लिख देती हूँ, eighth and one of the most important, it is considered as lender of लास्ट रिसोर्ट, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एल ओ एल आर भी कहते हैं, यानी कि लेंडर ऑफ लास्ट रिसोर्ट। इसका सीधा सीधा मतलब है जब भी बैंक्स को कोई भी उनके पास सहारा नहीं है, कहाँ से पैसे लेंगे, क्या करेंगे, तो वो आरबीआई के पास जा सकते हैं और आरबीआई उनकी मदद करता है। तो ये एक छोटी सी और पॉइंट हो गई, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं आरबीआई की ओवरऑल कितनी ऑफिसेज होती हैं। तो जब हम बात करते हैं आरबीआई की ऑफिसेज की, टोटल आरबीआई की 27 रीजनल ऑफिसेज हैं, ज़्यादातर स्टेट कैपिटल में है। इसके अलावा आरबीआई की चार सब ऑफिसेज भी हैं, ठीक है। तो जब आप 27 और 4 को ऐड कर दो, ये आपको कितने मिल गई, 31। जब भी आपसे पूछता है कि आरबीआई की जो अदर ऑफिसेज हैं, अदर देन हेड ऑफिस, कितनी होती हैं, 31 होती हैं, ठीक है। कितनी होती हैं दोस्तों, 31। इसके साथ ही साथ में इनके कुछ ट्रेनिंग एस्टैब्लिशमेंट भी होते हैं। तो जब भी आप आरबीआई की साइट पे जाओगे तो ट्रेनिंग एस्टैब्लिशमेंट वाला चेंज होता है, कभी 6 है, कभी 8 है, कभी 4 है। अभी जब मैंने लेटेस्ट सर्च किया तो मुझे 4 मिले थे, ठीक है। 3 का नाम है RBI academy, college of agriculture banking and RBI staff college, ये आरबीआई के पार्ट है। इसके अलावा कुछ और ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट भी हैं जैसे आईडीआरबीटी। तो ये इनकी क्या हो गई, ट्रेनिंग एस्टैब्लिशमेंट्स हो गई, ठीक है। तो ये हमने क्या देख लिया, यहाँ पे हमने देख लिया कि आरबीआई की कितनी ऑफिसेज होती हैं, ठीक है। यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, आप लोग चाहो तो देख लेना एक एक बारी, ओके। तो ये ज़रा आप लोग ध्यान रखे रहेगा, इंपॉर्टेंट है और याद रखे रहने वाली चीज़ें हैं। एग्जाम में कई बार हम लोगों से ऐसे क्वेश्चन उठा उठा करके पूछा जाता है। अब हम चलते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करते हैं कि आरबीआई की कौन कौन सी SUBSIDIARIES होती हैं। SUBSIDIARIES का मतलब क्या होता है, सीधे से भाषा में अगर मैं आपसे बोलूं, जैसे pw है फिजिक्स वाला, तो पहले फिजिक्स वाला था, फिर इन्होंने एक्सपेंड किया अपना काम, बिकॉज बहुत सारे हैं, ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्हें पढ़ाना है, बहुत अलग अलग वर्टिकल्स हैं, इन्होंने एक्सपेंड किया है ना। ऑफलाइन में आए, ऑनलाइन में आए, हाइब्रिड मोड आया, बहुत सारा आया, फिर वर्टिकल्स बढ़ाने थे, तो एक pw चैनल पे सब कुछ होना मुनासिब नहीं था, इसलिए pw ने अपने चैनल्स को भी अलग अलग किया। अब एक पेरेंट है pw, लेकिन उसके अंदर अलग अलग चैनल्स हैं, अलग अलग वर्टिकल्स पे काम कर रहा है। जैसे मैं आपको बैंकिंग के लिए पढ़ा रही हूँ banking wallah पे, तो ये banking wallah इसी के अंडर एक दूसरा चैनल, यानी कि इसका पूरा पूरा जुड़ाव है pw से, लेकिन चूंकि मुझे सिर्फ बैंकिंग वाले सेक्टर को फॉलो करना है तो मैं banking wallah पे पढ़ा रही हूँ, ना कि फिजिक्स वाला। समझ रहे हो आप लोग? तो यही होता है, चूंकि इनका कारोबार बहुत बड़ा है, बहुत सारे वर्टिकल्स में है, तो इन्होंने क्या किया, हर एक वर्टिकल के लिए अपने अलग-अलग चैनल्स रखे ताकि सभी बच्चों को सबसे अच्छी तरीके की शिक्षा दी जा सके और बहुत ही इफेक्टिव मैनर में, ठीक है। तो इन्होंने अलग-अलग अपने जो है चैनल्स करने शुरू किए, अलग-अलग वर्टिकल्स और अलग-अलग टीचर्स हैं जो उस सेक्टर को पढ़ा रहे हैं।
सिमिलर वे में आरबीआई का भी काम बहुत ही बड़ा है, आरबीआई का भी बहुत सारा काम है, बहुत कुछ इन्हें करना है, अलग अलग सेक्टर्स के लिए इन्हें भी उनकी नीड पूरी करनी होती है। तो आरबीआई ये कैसे करेगा, ये एक प्रॉब्लम है, है ना। आरबीआई से कैसे कर सकता है? आरबीआई ने भी देखा, देखो अब बैंक में जो भी, अगर हमारा बैंक के ऊपर भरोसा है, क्योंकि बैंक को आरबीआई देख रहा है, कल को अगर बैंक ने मेरे साथ कोई धोखाधड़ी की तो आरबीआई की जवाबदेही है, ठीक है। बहुत बड़े स्तर पे अब काम चल रहा है, सिस्टम बहुत बड़ा हो गया है, ऑनलाइन पेमेंट आ गया है, बैंक का बहुत सॉफ्टवेयर है, बैंक भी ऑनलाइन बहुत काम कर रहे हैं। कल को अगर उस सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम हुई, कोई किसी की डेटा चुरा लिया, तो भी आरबीआई की जवाबदेही है। यानी आरबीआई को भी बहुत बड़े स्तर पर काम करना है, अकेला आरबीआई नहीं कर सकता है। आरबीआई को ज़रूरत है कुछ ऐसी संस्थाएं हैं जो आरबीआई की इसमें हाथ बटाएं और मदद करें कि वो अलग अलग सेक्टर्स देख सके। ये इनकी सब्सिडरीज हो गई। पहली सब्सिडरीज जो हम देखेंगे वो है डीआईसीजीसी, ठीक है। पहली सब्सिडरी जो हम देखने वाले हैं ये है डीआईसीजीसी, यानी deposit insurance credit guarantee corporation. जब हम इसकी बात करते हैं तो ये 1978 में एग्जिस्टेंस में आया था, 1978 में ये बन के आ गया था, ठीक है। अब देखिएगा ये एक तरीके से डिपॉजिट इंश्योरेंस और क्रेडिट गारंटी का काम करता है बैंक के लिए। यानी कि मान लो मान लो क्या होता है कि कल को जैसे मैं आ, किसी बैंक में पैसा जमा करती हूँ, मान लो कोई भी बैंक है एबीसी, मैंने यहाँ पे अपने पैसे डिपॉजिट किए, मैंने क्या किया यहाँ पे अपने कुछ पैसे डिपॉजिट किए, लेकिन ये जो बैंक है ये फेल हो गया। क्या हो गया? फेल हो गया। तो अब जो मेरी डिपॉजिट है इसका क्या? मैंने तो भैया पैसे तुम्हारे पास डिपॉजिट किए, तुम बैंक बंद करो तो क्या मेरा क्या होगा? मैं कुछ नहीं हूँ, ठीक है? नहीं, मैं बहुत कुछ हूँ। इन्होंने कहा अरे मैडम घबराओ नहीं, आपकी तरह जितने भी कस्टमर्स ने पैसे डिपॉजिट किए हैं, आपकी तरह जितने भी कस्टमर्स ने हमारे पास पैसे डिपॉजिट किए हैं, उन सभी डिपॉजिट को बहुत ही सेफ रखा गया है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पाँच लाख तक। तो वही है up to only rupees five lakh, ठीक है। तो जो भी कस्टमर्स है बैंक्स के पास में, सभी कस्टमर्स के पैसे बिल्कुल सेफ हैं, डिपॉजिटेड, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पाँच लाख। अगर पाँच लाख से ऊपर का है तो जवाबदेही नहीं है। तो डीआईसीजीसी एक ऐसी संस्था है जो जब भी आप लोग डिपॉजिट करते हो, इस डिपॉजिट का इंश्योरेंस करती है।
कि भाई कल को अगर ये बंदा, अगर आपका बैंक डूब जाता है तो इस बंदे को आप ऐसे ना भेजो, उसको कम से कम पाँच लाख तक तो उसके जो डिपॉजिट है वो दे सको। ये तो बैंक करेगा ही करेगा। और ये जो इंश्योरेंस है, कोई भी इंश्योरेंस होता है तो उस पर आपको प्रीमियम भरना होता है, तो इस इंश्योरेंस पे आपका प्रीमियम का काम नहीं है, बैंक भरता है, आपको ये नहीं करना है। डीआईसीजीसी संस्था बनाई गई, आरबीआई की सब्सिडियरी है। जितने भी हमारे डिपॉजिट हैं अलग अलग बैंक में हमारे अकाउंट है, उन सभी अकाउंट को इंश्योरेंस देने का काम डीआईसीजीसी है, ताकि कस्टमर का डिपॉजिट पाँच लाख तक सेफ रहे। इसके पहले एक लाख था, अब ये बढ़ गया पाँच लाख हो गया, ठीक है। तो ये हो गया आपका डीआईसीजीसी, ठीक है। और ये भी ध्यान दीजिएगा कि जो डिपॉजिट इंश्योरेंस प्रीमियम है ये बीस परसेंट तक है, मैक्सिमम ये पचास परसेंट तक हो सकता है, ठीक है। अब देखो जो डिपॉजिट है ये कैसे होता है। डिपॉजिट हर सौ का दस पैसे आपको दिखेगा, अब ये बढ़ा करके बारह पैसे कर दिया है, तो इसका मतलब नहीं कि जितना आपने किया है बिल्कुल उतना ही आपको मिल जाएगा। हर सौ रुपए का कुछ पैसे डिपॉजिट होता है, उसके रेशियो में पैसे दिए जाते हैं अगर बैंक नहीं चल पा रहा है तो, ताकि ऐसा ना हो कि जो भी बैंक था उसके डूबने से कस्टमर्स का एक एक रुपया बर्बाद हो गया। लेकिन एक बैंक में सिर्फ और सिर्फ एक ही अकाउंट पे पैसे मिलते हैं। अगर एक बैंक में आपके दो अलग अलग अकाउंट हैं तो नहीं मिलेंगे। जैसे अगर आपका करंट भी आपका सेविंग भी है तो आपको किसी एक ही अकाउंट पे मिलेगा। अगर आपका current saving F D R D सब है तो भी किसी एक पे मिलेगा। पर अगर दो अलग अलग बैंक में है और दोनों अलग अलग बैंक जो है बर्बाद हो रहे हैं तो वो दोनों आपको देंगे, यानी एक बैंक में सिर्फ और सिर्फ एक अकाउंट, ठीक है। नेक्स्ट है B R B N M P L. Full form जरा आप लोग ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, फुल फॉर्म क्या हो जाता है, ये होता है आपका भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रान प्राइवेट लिमिटेड, ये फुल फॉर्म होता है। तो अभी जो B R B N M P L है, अगर हम थोड़ी इसकी बात कर लें, ये है क्या। देखो अपने वहां पे मैंने आपको एक बात बताई कि आरबीआई इशू करता है करेंसी, इशूअर ऑफ करेंसी। तो हमारे वहां पे करेंसी कॉइन्स भी है और नोट्स भी हैं, ठीक है। तो जो हमारे वहां पर करेंसी है ये कॉइन्स भी हैं और ये नोट्स भी हैं। कॉइन्स का बेसिकली जो प्रोडक्शन का काम है ये गवर्नमेंट देखता है, लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन आरबीआई करता है। वहीं अगर नोट्स की बात करें तो प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन बेसिकली ये दोनों आरबीआई देखता है, ठीक है। तो जो नोट्स की प्रोडक्शन होती है वो भी आरबीआई देखता है। एक्चुअली आरबीआई के साथ सरकारी एक संस्था है वो भी देखती है, लेकिन आरबीआई का इसमें मुख्य भूमिका होती है। आरबीआई की एक सब्सिडियरी होती है जिसका नाम है B R B N M P L, B R B N M P L, ठीक है। ये आरबीआई की एक सब्सिडियरी है B R B N M P L. ये क्या करती है, जो नोट का छपना है उसकी पूरी मैनेजमेंट ये देखती है। तो जो नोट छपते हैं ये कहाँ कहाँ पर छपते हैं, नोट छपते हैं आपके नासिक, एक मिनट हाँ, ये छपते हैं आपके नासिक, देवास, मैसूर और शालबनी, ठीक है। ये चार जगह आपके नोट छपते हैं। इसमें से जो मैसूर और शालबनी है इसे B R B N M P L देखता है, और बाकी के जो ये दो हैं आरबीआई की, सॉरी सरकार की एक संस्था है S P M C I L, वो देखता है, वो हम कभी और देखेंगे। फिलहाल में याद रखिएगा B R B N M P L एक संस्था है जो नोट्स प्रोडक्शन को देखता है मैसूर और शालबनी प्रिंटिंग प्रेसेस पर। तो ये काम हो गया आपका B R B N M P L का। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हमारी, यस, अब नेक्स्ट हम देख सकते हैं रेबिट को, ठीक है। बेसिकली आरबीआई के पास में बहुत सारे आईटी प्रोजेक्ट्स होते हैं, तो जो वो आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रिलेटेड जो भी प्रोजेक्ट्स होते हैं आरबीआई के, उसको देखने का काम रेबिट होता है। रेबिट और इफ्टास को एक साथ देख लेते हैं हम, तो हमें ज़्यादा समझ आएगा। इफ्टास को देखिए, it is a wholly owned subsidiary of RBI. IFTAS has taken over the Indian financial network, structured financial messaging system and Indian banking community cloud from IDRBT, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट याद भी रखे रहना, कभी कभी एग्जाम में सीधा सीधा आपसे पूछा जाता है। बेसिकली होगा क्या, अपने वहां पर जो भी फिनेंस टेक में डेवलपमेंट होनी है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी में जो डेवलपमेंट हो रही है, उसके पीछे इफ्टास का बहुत बड़ा रोल है। ये देखता है उसकी कैसी डेवलपमेंट होनी है, उसमें क्या नए डेवलपमेंट्स कर सकते हैं, कैसे उसको और बेहतर कर सकते हैं, ये ओवरऑल उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। और आईडी सिस्टम को ध्यान देना प्लस उनका सुपरविजन और उनको ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर रखना रेबिट का काम होता है। तो ये दोनों आपकी संस्थाएं और हो जाती हैं। तीसरी जो आपकी सब्सिडियरी है वो रेबिट है और चौथी है इफ्टास। अभी हाल फिलहाल में एक और ऐड कर दी गई है आरबीआईएच। आरबीआईएच है रिजर्व बैंक इनोवेशन हब, ठीक है। आरबीआईएच क्या होता है? आरबीआईएच की शुरुआत की गई है एक सेक्शन एट कंपनी की तरीके से कंपनीज एक्ट में, और जो इसका इनिशियल कैपिटल है ये है हंड्रेड करोड़ का। ये भी आरबीआई के एक पूरे पूरी सब्सिडियरी की तरह से काम करती है। इसका मकसद होता है फाइनेंशियल सर्विस और प्रोडक्ट जो लो इनकम पॉपुलेशन में है उसको बढ़ावा दिया जा सके, ठीक है। तो कह सकते हो आप लोग बेसिकली कि आरबीआईएच को बनाया गया है ताकि फाइनेंशियल सेक्टर में इनोवेशन लाया जा सके, फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़ सके, ये सारे काम ये करती है, ठीक है। जो भी अपने वहाँ पे फाइनेंशियल सेक्टर है ना वो ज़्यादा से ज़्यादा इनोवेटिव हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये फाइनेंस को हम लोग पहुँचा सके आसानी से, लो मिडिल इनकम जगह तक हम इसे पहुँचा लें, लो क्लास लोगों तक सभी तक पहुँचा लें, ये आरबीआईएच है। तो इसके पीछे कुछ ना कुछ ऐसे इनोवेशन करती रहती है। इसको बनाया गया एक नॉट फॉर प्रॉफिट कंपनी की तरह और इनिशियल कैपिटल कॉन्ट्रीब्यूशन थी, इनिशियल कैपिटल कॉन्ट्रीब्यूशन थी हंड्रेड करोड़ की, ठीक है। तो ये आपकी पांच अलग अलग जो है सब्सिडरीज हो गई जो मैंने आपको दिखाया। कौन कौन सी सब्सिडरीज हैं एक बार फटाफट देख लो।
ठीक है, तो SUBSIDIARIES हैं आपकी एक DICGC deposit insurance credit guarantee corporation, BRBNMPL Bharatiya reserve bank note Mudran private limited, ReBIT, IFTAS और RBIH reserve bank innovation hub. ये हो गई आप लोगों की पांच अलग अलग SUBSIDIARIES और ये हो गई हमारी आज की क्लास। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करके बताना। ऐसे हम लोग इसे अभी CRASH COURSE की तरह लगा, चला रहे हैं। अगर आपको अच्छी लगेगी तो इसका एक पूरा कोर्स लेकर आएंगे। तो फिर मिलते हैं, तब तक घर पे रहो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो। Have a great day ahead. जय हिंद, जय Bharat, God bless you, love you, bye bye.